पलातकारी राम रहीम की आयाशी की सच्छी तस्वी पहली बार स्क्रीन दिखेगी बाबा की कर्दू बाहर आगई बाबा के कमरे की अंगर की हकीका बाबा और हनी के कास्टिक काउच पर बनी फिल आज का वारिल बलातकारी बाबा राम रहीम की आयाशी का परदा फाश करता हुआ एक ऐसा वीडियो है जिसे देख कर आप दंग रहे जाएंगे ये एक शॉट मूवी है जो आक्ट्रिस और मॉडल मरीना ने बनाई है ये वही आक्ट्रिस है जिसने राम रहीम पर कास्टिंग काउच का आरोप लगाया था जिसने फिल्म देने के बहाने अशलील हरकते करने की बात कही थी ये फिल्म भी मरीना ने बनाई है लेकिन इसके सब्टाइकल में साफ साफ लिखा है कि ये फिल्म एक सची घटना पर आधारित है ये बलातकारी बाबा की अब तक की सबसे बड़ी कॉंट्रूवर्सी है मतलब साफ है कि मरीना ने एक ऐसी शॉर्ट फिल्म बनाई है जिसमें उसने अपने और बाबा की मुलाकात को सब के सामने रख दिया इस फिल्म में बड़े-बड़े बालों के साथ एक बाबा नजर आ रहा है हनीप्रीत भी दिखाई देती है मरीना और बाबा की मुलाकात के बीट जो कुछ हुआ वो पूरा वाकिया इस फिल्म में दिखाई देता है जब से इस फिल्म का टीजर सोशल मीडिया पर आया है लाखों लोगों ने इसे देखा है वाटसैप और फेजबुक पर दना दन लोग इसे शेर भी कर रहे है क्या वाकिए ये फिल्म बलातकरी बाबा राम रहीम की काली कर्दूतों का परदा फाश करती है क्या वाकिए ये शॉर्ट फिल्म सची घटनाओं पर आधारित है क्या ये फिल्म मॉडल रेक्टर मरीना कुवर की साथ हुई घटनाओं को परदे पर साकार करती है इस वीडियो की हम सचाई आपको बताएगे लेकिन उससे पहले देखते हैं ये वार रेक्टर मरीना ने दावा किया था कि जब वो अपने दोस्त मयूर वर्मा के साथ राम रहीम से मिलने गई थी तब उसके साथ बाबा ने अशलील हरकते की थी ये सही है कि मरीना ने राम रहीम पर कास्टिंग काउच का आरोप लगाया था इंडिया टीवी के कैमरे पर मरीना कुबर ने बलातकारी राम रहीम पर ऐसे ऐसे आरोप लगाये थे जिने सुनकर आप दंग रह जाएंगे मरीना ने खुल कर कहा था कि होटेल के कमरे में राम रहीम ने उसके साथ अशलील हरकते की थी हमت सिंगorp न लिखा हमस्ट सिंग लागा पलाकारी बाबा पर और भी फिल्में बनानी चाहिए ताकि दुनिया जान सके इसने संत बनकर कैसे लोगों को लूटा है और लड़कियों की खराब्की है फिल्म लाइन में ये तो सिर्फ अयाशी करने गया था मahumad शौकत आलम ने कहा फिल्म बनाने वालों के हिम्मत की दात देनी होगी जिन्होंने सच्ची कहानी को फिल्म को परदे पर उतार दिया इस फिल्म को राम रहीम के भक्तों को देखना चाहिए उन्हें सच्चाई बताना जरूरी है राम रहीम ने इंसानियत के साथ साथ देश को बदनाम किया है विशुजीत रपाठी ने कमेंट किया ये फिल्म नहीं है ये तो सिर्फ यूट्यूब के लिए शौट फिल्म बना कर पॉपिलर्टी और पैसा कमाने का तरीका है बाबा तो बलातकारी है ही लेकिन ये लोग भी कोई दूद के दुले नहीं है सब मतलबी है पबलिक को बेखूफ बनाते है पुश्पेंद्र कुमार का मानना है ये तो वही मॉडल है जो कुछ दिन पहले टीवी चैनल पर ये बता रही थी कि कैसे राम रहीम ने उसे फिल्मों में काम करने के लिए कॉंप्रमाइज करने को कहा था ऐसा लगता है इन लोगों ने राम रहीम से पदला लेने के लिए फिल्म बनाई है उदिताह अगरवाल कहती है राम रहीम ने जिन जिन लड़कियों को अपना शिकार बनाया उन्हें सामने आना चाहिए और अपनी कहानी बतानी चाहिए मुझे भरोसा है इस फिल्म के बाद कई लड़कियां सामने आएंगी और अपनी आप वीटी बताएंगी सिनिमा के जरिये लोगों को जागरो करने की ये पहल स्वागत व्योग के है देश दीपक शर्मा ने लिखा इसमें सबसे फणी हनी प्रीट लग रही है उसके हावभाव और मेकप को ऐसा रंग दिया गया है जिसे देखकर हसी आती है ऐसा लगता है कि मॉडल मरीना और राकिर सावंत को बाबा से ज़्यादा हनी प्रीट से प्रॉबलम है अब शेक चतरवेदी ने कहा फिल्म की कॉलिटी तो अच्छी नहीं लगी लेकिन जिस वज़े से फिल्म बनाई गई है वो जबर्दस्त है असली कलाकारों को यही करना चाहिए फिल्म हो यह शॉर्ट फिल्म सची घटनाओं पर बनी फिल्म हमेशा बहतर होती है बेस्ट आफ लग गई मुझे तो लगता है मरीना भी राकिर सावंत के तरह ड्रामे बास है अब तक उसे कोई नहीं जानता था लेकिन बाबा के एपिसोड के बाद से यह फेमस हो गए अगर मरीना के साथ कुछ बुरा हुआ तो उसने पुलिस में कम्प्लेन क्यों नहीं की कविंद्र त्यागी का मानना है इस तरह की फिल्मों की बेहत जरूरत है सिर्फ बाबा राम रहीम ही क्यों और भी देश में ऐसे कई लोग है जो महलाओं का शोशल करते हैं उन पर भी फिल्में बने मुझे लगता है कि इस फिल्म के बाद कई लोग फिल्म बनाने लगेंगे तो सवाल है राम रहीम हनी प्रीड और मरीना के बीच होटल के कमरे में क्या हुआ क्या मरीना कुवर की फिल्म सची खटना पर आधारित है क्या वाकई राम रहीम ने मरीना कुवर के साथ अश्लील हरकते की क्या है बलातकारी राम रहीम की पहली सीडी का सच देरा सच्चा सौदा प्रमुक गुर्मीत राम रहीम जब से सलाकों के पीछे है उसकी अयाशी की दास्तान लोगों के सामने आ रही है उसके और हनीप्रीत के रिष्टों को लेकर सवाल उठ रहे हैं और इस सवाल उठाने वाले डेरे से जुड़े पुराने लोग ही है ऐसे में उसकी काली कर्टूतों पर शक करना मुश्किल है राम रहीम अपनी अयाशी के लिए कुछ भी कर सकता है उसका फिल्मों में आना भी यही वज़ा थी मरीना कुवर से पहले राकी सावंद ने भी बाबा के चरित्र को लेकर कई सारे सवाल खड़े किये थे मरीना ने बताया जब वो राम रहीम से मिली तब वो शराब के नशे में धुद था उसे MSG फिल्म में काम दिलाने के लिए होटेल बुलाय गया था उस दौरान उनके मित्र मयूर वर्मा और राकी सावंद भी साथ थी बाबा ने हनी बीट के सामने ही मरीना की बॉडी की तारीफ की थी मरीना ने ये भी दावा किया कि बाबा की इन हरकतों को लेकर उसने 6 महीने पहले ट्वीट भी किया लेकिन मेरे ट्वीट के बाद लोगों ने मुझे दराना और धंगाना शुरू कर दिया जिसके बाद मैंने ट्वीट डिलीट कर दिया मरीना का कहना है कि बाबा इंपोर्टर्ट शराप पीता है और ड्रग्स भी लेता है साथ में ये भी बताया कि बलातकारी बाबा ने उसे अपनी गुफा में आकर बहां की रंगीन जिन्दगी का मज़ा उठाने के लिए कहा था एक सवाल ये उठता है कि मरीना कुवन ने राम रहीं के समर्थकों को समख सिकाने के लिए फिल्म बना आई या फिर होटल के कमरे में राम रईम ने बलातकारी बाबा ने जो मरीना कुवर के साथ बस्लूकी की थी उसका बदला लेने के लिए उसने फिल्म बनाई आखिर इस फिल्म को बनाने के बीछे वजा़ क्या है फिल्म लाने के इसलिए जुरत परी है मुझे क्योंकि इससे पहले सिर्फ मैंने आप लोगों के थुरू सिर्फ मेडिया में बोला है बट इग्जाक्ली मेरे साथ क्या हुआ था वो किसी मतलब सिर्फ मुझे पता है और उस बाबा को पता था तो सब लोग मुझे यही बोलते थे कि क्या है किस कदर हुआ क्या हुआ क्या नहीं हुआ तो फिर मैंने सुचा क्यों नहीं जो मेरे साथ जो घटना उस दिन उस रूम के अंदर जो हुई थी बेडरूम के अंदर क्यों नहीं मैं उसको मैं फिल्म के द्वारा लोगों को जनता को दिखाऊं कि किस कदर उस बाबा ने मेरे साथ क्या हरकते की थी और मैं किस कदर मैं एकदम बेबस थी और मैं कुछ कर नहीं सकती थी मरीना कुवर का कहना है कि बलातकारी रामरहीम पर उसने जितने भी आरोप लगाए है वो मन गढ़न बाते नहीं बलकी हकीकत है उसने सिर्फ और सिर्फ सच्चाई सामने रखी है होटेल के कमरे में उसके साथ जो कुछ हुआ उसने जो कुछ देखा वो लोगों के सामने रखना चाहती थी और इसलिए उसने फिल्म बनाई है अभी तो सिर्फ फिल्म का ट्रेलर ही रिलीज हुआ है तो सोशल मीडिया पर संसरी फैल गई है जब फिल्म रिलीज होगी तो ऐसे में क्या होगा ये पता नहीं लेकिन जादा तर लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या फिल्म में वो सारी बाते दिखाई गई है जो मरीना ने कैमरे पर कही है बोलते हो तो वो एक अलग लोगों को लगता है बट आप वो चीज दिखाते हो तो एक अलग ही लोग उसकदर अलग तरीके से चीजों को देखते हैं तो इसलिए मैंने सोचा कि इससे अच्छी बात तो कुछ होई नहीं सकती है कि जनता इस फिल्म को देखे और मैंने सिर्फ उस रोम का ही सीन दिखाया है जो exactly क्या हुआ है बट देखे जो मैंने बोला था और बोलने में और दिखाने में बहुत फ़र्क होता है तो किस कदर बाबा क्या-क्या कर रहे थे वहाँ पे और वहाँ पे मेरी क्या भूमिका थी और बाबा की क्या भूमिका थी मतलब हर एक कैरेक्टर जो है वो सब उसमें दिखाया जाएगा तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही अच्छी बात होगी की ऑडियंस के लिए कि उनको पता चले कि किस कदर लाइक यू नो यह सारी घटनाएं होती है बलातकारी बाबा राम रहीम पर हत्या का भी आरूप है बताया तो यह भी जाता है कि डेरे के अंदर जो कोई उसका विरोत करता था बाबा उसे खत्म कर दिया करता था ज्यादतर लोग राम रहीम को बेहत खतरनाक मानते हैं ऐसे में मरीना कुवर ने बाबा की पोल खोलने के लिए फिल्म बनाने का जो फैसला लिया वो बेहत ही हिम्मत वाला कदम है लेकिन ये सवाल भी पूछना ज़रूरी है कि बलातकारी बाबा ने अगर मरीना के साथ बदसलुकी की अगर उसे फिल्मों में काम देने का लालश देखकर उसके साथ अशलील हरकते की अगर ये मामला कास्टिंग काउच का है तो उस वक्त मरीना ने पुलिस में शिकायत क् जब हमने मरीना से इस सवाल पूछा तो देखिए उसका क्या क्याना था रेप किया है जब ये सारी बाते निकल के आई है हने प्रीत आई है तो मैंने सिर्फ अपनी बाते रखी है कि मेरे साथ भी ऐसा हुआ था मैंने ये तो कहीं पे किसी चैनल पे नहीं बोला कि राम रहीम ने मेरे साथ रेप किया है या मेरे साथ कुछ करने की कोशिश हाँ जो उसने किया मैंने सिर्फ वही चीज बोला है और उससे एक्स्ट्रा या उससे ज्यादा मैंने कोई चीज ऐसी बोली नहीं है और बात रही कंप्लेइन की तो मैंने पहले कंप्लेइन नहीं की जाके अब मैं क्या कंप्लेइन करूं उससे क्या हो जाएगा तो वो लोग तो देख चाही सब कुछ दुनिया को पता चल जाएगी कि किस कदर उस बाबा ने मेरे साथ किया था। बलातकारी राम रहीम को उसके गुनाहों की सजा मिल रही है लेकिन उसके समर्थक सोशल मीडिया पर अक्टिव हैं। जब मरीना कुवर ने राम रहीम पर आरोप लगाये थे तो उसे सोशल मीडिया पर बुरी तरह से ट्रोल किया गया था। कुछ समय तक सब कुछ शांत रहा लेकिन जब अब फिल्म का टीजर सामने आया है तो एक बार फिर राम रहीम के समर्थकों ने मरीना पर हमला बोल दिया है। गालिया दे रहे हैं बहुत गंदा गंदा बोल हे हैं इनफरक्ड मेरे को बोलते हैं तुम ये सब कुछ पैसे के लिए कर रही हो और बहुत सारी चीजह यह चीजह तो देख़े यह तो आप जब कुछ भी ऐसे बोल सब्जेक्ट पे आप कुछ भी ऐसा करते हो और इस कदर बोलते हो तो कहीं ना कहीं ये लोग जो हैं जो अंध विश्वासी लोग जिनको जो कहते हैं एक पट्टी उन्होंने आँखों पे बांधा हुआ है तो इनका तो कुछ हो ही नहीं सकता है और वो सारे वो ही राम र लोग जो हैं जो मुझे प्राब्लम कर रहें नौट इस फिल्म बनाने के पीछे का मकसद सच्चाई सामने लाना है मरीना का कहना है कि ये फिल्म प्रदशित होने के बाद बाबा राम रहिंग के द्वारा सताई गई कई लड़किया सामने आएकी और बलात खारी बाबा की मरीना कुवर ने बलाकारी राम रहीम पर कई आरोप लगाये हैं उसने कांस्टिंग काॉच के अलावा ये भी दावा किया कि राम रहीम शराब पीता है, ड्रग्स लेता है और शराब के नशे में धुथो कर ही उसने होटेल के खमरे में मरीना के साथ अश्रील हरकते की मरीना के पास सिर्फ आरोप है इन आरोपों को साबित करने के लिए उसके पास कोई सुब Sabrina की साथ क्या हूआ मारिया कुवर की बातों को सही बताया है कोई भी लड़की हो, किसी भी प्रोफेशन से जुड़ी हो, यो दुनिया के सामने सच का सामना करना आसान नहीं है बड़ी हिम्मत की जरूरत पड़ती है, मरीना के साथ जो कुछ हुआ उसने इसको लेकर एक फिल्म बनाई है और इस घटना की एक मात्र गवा भी मरीना के साथ है मारिया के दावों में कितनी सचाई है, इसका फैसला आपको खुद करना है लेकिन एक बात हम जरूर दावे से कह सकते हैं, कि ऐसे बाबा जो आस्था के नाम पर ढोग करके अर्वों का सामराज्य खड़ा करते हैं और वो अपनी आयाशी के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, ऐसे बाबा भारतर समाच के लिए कलंक हैं, ऐसे बाबाओं से दूर रहने की जरूरत है